हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। आज के लेक्चर में हम समझेंगे कि कॉम्पिटिटिव जो एग्ज़ाम रहते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप के, तो उन ऑब्जेक्टिव टाइप के एग्ज़ाम में से सबसे सही आंसर को हम कैसे निकालें। इसका एक साइकोलॉजिकल मेथड, जिसे हम साइंटिफिक मेथड भी कह सकते हैं, अगर इस मेथड को आप फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आपके एरर बहुत कम होंगे और सिलेक्शन के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं हम how to find correct answer. एक क्वेश्चन हमने लिया है, जैसे मान के चलते हैं ये क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा ज्योतिर्लिंग उज्जैन में है, राइट। और इसके ऑप्शन आपके सामने आते हैं। Option A Trimbakeshwar, option B Mahakaleshwar, option C Bhimashankar, option D Omkareshwar. अब जब क्वेश्चन है और क्वेश्चन के चारों ऑप्शन आपके सामने हैं तो हम करते क्या हैं, हम सबसे पहले जो हमें मालूम होता है उसका राइट ऑप्शन हम उसको मार्क कर देते हैं। दोस्तों ये जो एक हमारी हैबिट है, ये ये समझ लें आपकी बहुत अच्छी नहीं है। इससे क्वेश्चन हमेशा करेक्ट हो ये ज़रूरी नहीं होता। तो हमें करना क्या चाहिए, यही क्वेश्चन को हम समझते हैं कि निम्न में से कौन सा ज्योतिर्लिंग उज्जैन में है, त्र्यंबकेश्वर, महाकालेश्वर, भीमाशंकर, ओमकारेश्वर। तो यहाँ आप राइट आंसर महाकालेश्वर को चुने। तो याद रखना है हमें जब कोई ऐसी सिचुएशन आती है जहाँ पर हमें चार ऑब्जेक्टिव में से एक कोई करेक्ट ऑब्जेक्टिव छांटना है, तो हम सिर्फ करेक्ट आंसर को पिक नहीं करेंगे। हम सबसे पहले उस आंसर को चूज करें जो इन चारों ऑप्शन में सबसे ज़्यादा गलत है, यानी उसके करेक्ट होने के चांसेस जीरो परसेंट। हम सबसे पहले ऐसे आंसर को चूज करते हैं। क्यों करते हैं? तो देखो इस चीज़ को आप डिटेल में समझें और इससे बेनिफिट क्या होंगे वो मैं आपको बताता हूँ। हम ये चार ऑप्शन में जो हमारे चारों ऑप्शन थे, सबसे पहले हम देखते हैं कि जैसे हमें मालूम है कि आंसर ऑप्शन ए जो है वो इसका करेक्ट आंसर नहीं है। त्र्यंबकेश्वर जो ज्योतिर्लिंग उज्जैन में नहीं आता है, ये नासिक में आता है, ये हमारा गलत आंसर है। तो हमने इन चार में से सबसे पहले जो गलत रॉन्ग आंसर था उसको क्रॉस कर दिया कि ये तो करेक्ट हो ही नहीं सकता। क्लियर। इसके बाद अब आपके सामने तीन ऑप्शन रह जाते हैं, बी, सी और डी। अब हम इसी प्रकार से इन तीन में से देखें कि कौन सा ऑप्शन इसका सही आंसर नहीं है। तो यहाँ आप ध्यान देंगे जैसे भीमा शंकर, ये भी उज्जैन में नहीं आता, ये महाराष्ट्र में आने वाला ज्योतिर्लिंग है, राइट। तो हमारा ये आंसर भी सही नहीं हो सकता, हमने उसको भी पिक कर लिया। उसके बाद अब आपके सामने चॉइस रहती है महाकालेश्वर और ओमकारेश्वर में से गलत आंसर चूज करने की। तो अगला स्टेप जो हमारा रहेगा, ओमकारेश्वर, ये भी उज्जैन में नहीं है।
जब आपके सामने चार ऑप्शन में से तीन ऑप्शन कंफर्मली सामने आ गए कि ये सही हो ही नहीं सकते, तो लास्ट का जो ऑप्शन बचेगा वो ऑटोमेटिकली करेक्ट आंसर होगा। तो यहाँ जो राइट आंसर रहेगा वो महाकालेश्वर रहेगा। ये क्यों किया, इसकी क्या आवश्यकता पड़ती है? इसकी आवश्यकता ये पड़ती है कि हम जल्दबाजी में कि क्वेश्चन आधा पढ़ते हैं और उसका आंसर सबसे पहले निकाल लेते हैं, तो कई बारी ये मिस्टेक होती है। हमें क्वेश्चन पूरा पढ़ना चाहिए, जो सबसे गलत है, जिसके चांसेस जीरो परसेंट है करेक्ट होने के, पहले हम उसको रिड्यूस करें, माइनस कर दें, उसके बाद सेकंड आंसर इसी तरीके से, इसी प्रकार से थर्ड आंसर। ये मेथड उन एग्जाम में सक्सेसफुल है जहां टाइम लिमिट नहीं होती और विद इन टाइम आपको जब आंसर निकालने होते हैं तो इस मेथड का यूज जो आप करेंगे वो बहुत लिमिटेड क्वेश्चन में करेंगे। ऐसे क्वेश्चन जहां आपको डाउट होता है, दो या तीन क्वेश्चन के बीच, ऑप्शन के बीच में डाउट होता है कि इसका ए होगा या बी होगा, तो फिर इस मेथड को अपनाएंगे। इस मेथड को अपनाने से आपके क्वेश्चन बड़ी आसानी से करेक्ट हो जाएंगे। ये पूरा साइकोलॉजिकल मेथड है। ठीक, अब हम दूसरा तरीका समझते हैं उन क्वेश्चनों के लिए जिनके बारे में हमें पता ही नहीं कि इसका सही ऑप्शन होगा क्या। जैसे पुराना क्वेश्चन, प्रीवियस क्वेश्चन था हमारा कि कौन सा ज्योतिर्लिंग जो है वो उज्जैन में है, तो जनरली अगर हमें मालूम है कि महाकालेश्वर है हम उसको राइट लगाते थे, मगर यहाँ जो मेथड यूज करा वो राइट से नहीं रॉन्ग से, गलत क्वेश्चनों को हटाते जाओ, गलत ऑप्शन को वहाँ से रिड्यूस करो, जो बचेगा लास्ट में हमारा वही सबसे करेक्ट आंसर होगा, उसके चांसेस रॉन्ग होने के जीरो हो जाएंगे। क्लियर। अब हम उन क्वेश्चन की बात करते हैं जिनके आंसर हमको नहीं मालूम। फॉर एग्जाम्पल एक क्वेश्चन मैं आपको देता हूं, जैसे क्वेश्चन है रूप सिंह के नाम पर ग्वालियर में स्टेडियम है, यह कौन से गेम से रिलेटेड है, यह किस खेल के लिए बना हुआ है। अब इसमें ऑप्शन आपके सामने आते हैं, option A hockey, option B football, option C cricket, option D कुश्ती। यहाँ हम मान के चलते हैं कि आपको इस क्वेश्चन का आंसर मालूम नहीं, आपने ये क्वेश्चन कभी पढ़ा भी नहीं। अब हम इसमें से कौन सा ऑप्शन चूज करें कि हमारा ये क्वेश्चन सही हो जाए। ठीक, तो देखें इसके लिए हमें करना क्या होगा, ये जो चार ऑप्शन जो दिए हुए हैं हॉकी, फुटबॉल, क्रिकेट और कुश्ती में, अब यहाँ हम आंसर मालूम नहीं था तो चार में से किसी भी एक ऑप्शन को हमें चूज किया था। सपोज that कि हमने हॉकी ऑप्शन ए को चूज कर लिया। अगर हम ऑप्शन ए चूज करते हैं तो इस ऑप्शन के करेक्ट होने के चांसेस बहुत कम होते हैं, लीस्ट चांस टू करेक्ट। क्यों होंगे इसके करेक्ट, कम से कम चांस सही होने के? तो देखें इसके लीस्ट चांस करेक्ट होने के इसलिए हो जाते हैं जब कोई क्वेश्चन है उसका आपने ऑप्शन ए चूज किया हुआ है। अब हम छोड़ देते हैं, चलो ऑप्शन बी चूज कर लेते हैं। जैसे हमने ए अब ये क्वेश्चन जिसमें से आपने जो ऑप्शन चूज किया वो ऑप्शन ए को चूज किया, इसके करेक्ट होने के चांस बहुत कम रहते हैं। क्यों कम रहते हैं तो इसको हम थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं कि ऑप्शन ए अगर आप चूज करते हैं तो इसके चांसेस मिनिमम है राइट होने के। क्यों? सपोज that कि अगर आप पेपर सेट करते हैं, किसी भी एग्जाम के लिए आप पेपर सेट करते हैं, तो अगर आप पेपर सेट करेंगे, एक ह्यूमन साइकोलॉजी रहती है कि उसका जो सबसे करेक्ट आंसर होगा वो आप ऑप्शन ए में नहीं रखोगे। क्यों नहीं रखोगे? इतनी जल्दी हम उस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर नहीं देना चाहते। ये ह्यूमन टेंडेंसी होती है। अगर मैं पेपर सेट करूंगा, ये चीज़ मैं तब बोल रहा हूँ कि मैंने इस चीज़ के बारे में इस टॉपिक पर लेकर बहुत सारे लोगों को डिस्कस किया, तो रिजल्ट जो मिला कि सबसे पहले ऑप्शन ए में वो करेक्ट आंसर नहीं रखना चाहेंगे, राइट? ठीक है, तो ऑप्शन ए के चांसेस हो गए लीस्ट करेक्ट होने के। अब इसी क्वेश्चन में हमने ऑप्शन चूज किया बी, तो क्या बी हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा? इसके भी चांसेस करेक्ट होने के कम होते हैं। इसके चांसेस कम क्यों होते हैं? तो फिर यहाँ पर साइकोलॉजी काम करती है कि अगर मैं पेपर सेट करूँगा तो सबसे पहले ऑप्शन ए में उसका आंसर नहीं देना चाहूँगा। अगर ए में नहीं देना चाहूँगा तो मैं इतनी जल्दी बी में भी उसका ऑप्शन नहीं दूंगा, और मैं उस करेक्ट आंसर को सबसे लास्ट ऑप्शन डी के लिए रोक करके भी नहीं रखूंगा। इतना पेशेंस भी नहीं है, और मे भी चांसेस ऐसे बनते हैं कि पेपर सेट करते समय कहीं वो ऑप्शन आंसर राइट आंसर में स्किप ना कर जाऊं, भूल ना जाऊं। तो मेरा सबसे या किसी भी एग्जामिनर की एक ह्यूमन साइकोलॉजी है कि वो किसी भी क्वेश्चन के आंसर ए और बी में कम सेट करना चाहता है, ऑप्शन सी में सबसे ज़्यादा सेट करना चाहता है, और उसके बाद वो डी में सेट करेगा, राइट। तो आप इस ह्यूमन साइकोलॉजी को पकड़ते हुए ऐसे क्वेश्चनों पर इस चीज़ को अप्लाई कर सकते हैं जिनके आंसर आपको नहीं पता होते। किसी भी एग्जाम में जब आप अपियर होते हैं तो वो क्वेश्चन जिनके आंसर आप बिल्कुल जानते ही नहीं है, वहाँ पर ऑप्शन सी चूज करेंगे या फिर ऑप्शन डी चूज करेंगे। मैं अगर सी और डी का रेशियो निकालूंगा तो मैं चॉइस रखूंगा सिक्सटी परसेंट सी चूज करूं और फोर्टी परसेंट में डी चूज करूं, राइट। तो यहाँ मैं आपको फिर बोलूँगा कि इस ट्रिक का यूज आप तभी करेंगे जब आपके पास दूसरा कोई ऑल्टरनेट नहीं है करेक्ट आंसर फाउंड करने का। ये ट्रिक सारे क्वेश्चनों पर अप्लाई नहीं कर सकते, सिर्फ उन्हीं क्वेश्चनों पर ये एप्लीकेबल होगी जिनके आंसर आप नहीं जानते हो और उन क्वेश्चनों को आपको करना ही है, कोई विकल्प ही नहीं है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ऑप्शन सी और डी में से किसी एक को चुना जाए।
और जो क्वेश्चन आपको आते हैं जिनके बारे में आप 100% श्योर हैं, तो वहाँ पर जो हमने पहले मेथड जिस पर डिस्कस किया था कि हम वहाँ राइट आंसर को सबसे पहले पिक नहीं करेंगे, हम सबसे पहले उस आंसर को पिक करेंगे जो सबसे गलत है, उसके बाद सेकंड रॉन्ग, उसके बाद थर्ड रॉन्ग, और जो सबसे बचेगा लास्ट में वही आपका परफेक्ट आंसर होगा। ठीक, तो ये मेथड आप यूज कर सकते हैं किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, और ये 100% रिजल्ट देने वाली ट्रिक्स रहती है, क्योंकि वही एग्जाम का टाइम इतना वैल्यूएबल रहता है कि जिसमें अगर आपका माइंड कंसंट्रेशन थोड़ा सा भी इधर उधर जाता है तो फिर आप उस एग्जाम से बाहर हो जाते हैं।